दोस्तों, आप भी उन लोगों में से हैं जिनकी उम्र तो बहुत कम है, लेकिन उनके सारे बाल सफेद हो चुके हैं। हालाँकि पहले एक उम्र होने पे सफेद बाल होते थे, लेकिन आजकल सफेद बालों की समस्या आम होती जा रही है। इससे छुटकारा पाने के लिए हम बाजार के जो केमिकल डाई होती है उनका इस्तेमाल करना पसंद करते हैं, जो कि हमारे बालों को बहुत ही ज्यादा नुकसान देता है, हमारे बालों को बहुत ही बुरी तरह से डैमेज कर देता है। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसा नेचुरल तरीका शेयर कर रही हूँ जिसमें कोई भी डाई की जरूरत नहीं पड़ेगी, कोई भी केमिकल की जरूरत नहीं पड़ेगी। बिल्कुल नेचुरल तरीके से आप घर पर अपने बालों को काला कर सकोगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज का ये वीडियो शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है कढ़ाई। तो इस तरह की लोहे की कढ़ाई हम सभी के घर में होती है, तो कढ़ाई ले लीजिएगा, उसको धुलकर रख दीजिएगा। और ये आप देख रहे हैं ना जंग, इस तरह से जो जंग लगी हुई होती है ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहती है। इससे बहुत ही बढ़िया से आपके बालों में नेचुरल ब्लैक कलर आता है। ठीक है, तो धुल के थोड़ा सा रख दीजिएगा, थोड़ी देर में इस तरह की जंग आपको दिखने लगेगी, इसे हटाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगली चीज़ ली है मैंने दोस्तों यहाँ पर हल्दी। हम सभी के घर में होती है और हल्दी हमारे बालों को बहुत अच्छे से काला करती है। ये देखने में पीली होती है, लेकिन जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी, अगर उस तरीके से आपने इसे इस्तेमाल किया तो जड़ से आपका एक एक बाल काला होगा। जी हाँ, कभी भी मार्केट की जो डाई है उसका इस्तेमाल ना करें, घर पे इस तरह से नेचुरल डाई बनाकर आप अपने सफेद बालों को काला कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया बात यह है दोस्तों कि बच्चे भी इसको लगा सकते हैं। छोटे-छोटे बच्चों के भी आजकल बहुत सफेद बाल हो रहे हैं, तो देखिए कोई भी इसमें ऐसी चीज का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे जो कि हमारे बालों के लिए नुकसान दे, इसीलिए बच्चे बूढ़े कोई भी इसको लगा सकते हैं। अब देखिए मैंने अगली चीज ली है यहाँ पर चाय की पत्ती। दोस्तों, चाय की पत्ती में एंटीसेप्टिक, एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट जैसे गुण पाए जाते हैं जो बालों को हेल्दी और चमकदार बनाए रखने का काम करते हैं। साथ ही ये हमारे बालों को नेचुरल तरीके से काला करते हैं। दोस्तों, जो चाय की पत्ती होती है उसमें टैनिन एसिड पाया जाता है जो कुछ ही समय में सफेद बालों को काला बना देता है। अब देखिए कढ़ाई के अंदर मैंने इसको डाल दिया है और इसको हम क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे और लेके चलते हैं इसको गैस की तरफ। अब गैस को मैंने यहाँ पर ऑन कर लिया है और ऑन करने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इसको ना अच्छे से गर्म करना है। इसको हमें तब तक इस तरह से चलाते रहना है जब तक कि एकदम कोयला ना हो जाए। दोनों चीजें अच्छे से भुन जाएंगी, एकदम कोयले जैसी बन जाएंगी, तो तब तक हमें इसी तरह से लगातार धीरे-धीरे इसको चलाते रहना है। काले बाल हम सभी को बहुत पसंद होते हैं, लेकिन प्रदूषण, पोषक तत्वों की कमी, खराब लाइफ स्टाइल और गलत प्रोडक्ट के इस्तेमाल से भी कम उम्र में ही बाल सफेद होने लगते हैं। सफेद बाल होने की वजह से आप उम्र से ज्यादा बड़े दिखते हैं और कई बार इस कारण आत्मविश्वास की भी कमी होती है। बहुत सारे लोग दोस्तों बालों को काला करने के लिए कई तरह के प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। इन प्रोडक्ट में केमिकल की मात्रा बहुत ही ज़्यादा होने की वजह से जो काले बाल होते हैं ना, वो भी बहुत ही तेजी से सफ़ेद होने लगते हैं।
और दोस्तों, इससे बालों के ही नहीं, हमारे शरीर को भी कई तरह के नुकसान पहुँचते हैं। कई बार इसके इस्तेमाल से आँखों की रोशनी भी चली जाती है। तो कभी भी इस तरह से जो बाजार के डाई है ना, उनका इस्तेमाल ना करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने क्या किया है, अच्छे से इसको भून लिया है और एकदम ये ब्लैक हो चुका है। तो बस गैस को मैं यहाँ पर बंद कर दूंगी और इसको ना ठंडा होने दूंगी। इसके बाद मैं दिखाती हूँ कैसे इसे तैयार करना है। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो हमारी डाई बनके तैयार हुई है पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है। अब आपको लेना है यहाँ पर पानी। तो एक ग्लास मैंने पानी लिया है, जितना ज़रूरत होगी उतना मैं यहाँ पर इसमें ऐड करूंगी। और यहाँ पर मैं छोटे बालों के लिए इस डाई को बना रही हूँ। आपके बालों की लेंथ जितनी हो आप उस हिसाब से इसे बना सकते हैं। तो यहाँ लगभग आधा कटोरी के करीब मैंने पानी लिया है और इसको इस तरह से इसके अंदर डाल दिया है। कढ़ाई यहाँ पर थोड़ी सी गर्म थी, इसीलिए यहाँ पर इसमें भाप सी उठ रही है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर इसको मिक्स करने के बाद एक चीज़ इसके अंदर हम और ऐड करने वाले हैं, वो भी हमारे बालों को नेचुरल तरीके से काला करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करती है। ये देखिए दोस्तों, दूसरी चीज़ ली है मैंने यहाँ पर कॉफ़ी। कॉफ़ी का एक पाउच ले लीजिएगा, दो रुपए का आता है। ये बहुत ही अच्छे से हमारे बालों को काला करता है। जिस तरह से मैंने बताया है सेम उसी तरह से आपको यूज़ करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको इसके अंदर डाल दिया है और डालने के बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी मैं यहाँ पर और डाल दूंगी। ठीक है, और डालने के बाद अच्छे से इसको हम रख देंगे फूलने के लिए। लगभग पूरी रात के लिए अगर आप छोड़ेंगे तो आपको बहुत ही इसके अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इस तरह से इसको लोहे की कढ़ाई में डालकर लगभग छः से सात घंटे के लिए ज़रूर से रखिए, तभी आपको अच्छे इसके रिजल्ट मिलेंगे। अब मैं क्या करूँगी, इसको इसी तरह से छोड़ दूंगी। तो मैं इसको ढक देती हूँ और इसको इसी तरह से छोड़ देती हूँ। तो इसे छोड़े हुए मुझे छः से सात घंटे हो चुके हैं और इसके बाद हमें क्या करना है, हमारी ये जो डाई बनके तैयार हुई है इसको छान के किसी भी बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेना है। और ये जो डाई हमारी बनके तैयार हुई है दोस्तों, इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो इसे ज़रूर से अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर करें ताकि वो लोग भी नेचुरल डाई का इस्तेमाल करके अपने बालों को घर बैठे काला कर सकें, कोई भी केमिकल की उन्हें ज़रूरत ना पड़े। और हाँ, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको हमेशा मिलती रहें। तो यहाँ पर देखिए हमारी डाई बनके तैयार हो गई है। कोई भी कॉटन वगैरह आप ले सकते हैं, उसको देखिए इसके अंदर आपको डिप कर देना है और आप देख सकते हैं कॉटन हमारा बिल्कुल ब्लैक हो चुका है। बिल्कुल इसी तरह का कलर आपके बालों पर यहाँ पर चढ़ने वाला है। तो आप चाहें तो किसी कॉटन की सहायता से लगा लीजिए या फिर आप ब्रश वगैरह से लगा लीजिए। तो चलिए फटाफट इसको लगा कर दिखाती हूँ, फिर इसका रिजल्ट भी मैं आपको तुरंत के तुरंत इसी वीडियो में दिखाऊंगी। तो इस डाई को लगाते हुए एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपके बालों पर तेल नहीं होना चाहिए। अगर आपके बालों पर तेल होगा तो ये डाई काम नहीं करेगी। तो पहले आप अपने बालों को ना अच्छे से यहाँ पर धुल लीजिएगा, अच्छे से सुखा लीजिएगा, इसके बाद ही आपको इस डाई को इस तरह से अपने बालों पर लगाना है।
अगर दोस्तों आपके सारे बाल सफ़ेद हैं तो इस डाई को आप पूरे बालों पर अच्छे से लगाइएगा और कहीं-कहीं के बाल अगर आपके सफ़ेद हैं तो आप सिर्फ वहाँ पर भी इसको लगा सकते हैं। तो इसको मैं लगा लेती हूँ और इसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसका रिजल्ट कैसा आया है। तो ये देखिए दोस्तों, बालों को धुल लिया है और आप देख सकते हैं कितना नेचुरल कलर आया है, एकदम ब्लैक नहीं है, जैसा कि दूर से पता चलता है कि हाँ बालों को काला किया गया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसे जब आप यूज़ करोगे तो बहुत ही प्यारा सा एकदम नेचुरल कलर आएगा, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपने सफ़ेद बालों को घर पर काला कर सकते हैं, वो भी बिना किसी केमिकल के, बिना किसी डाई के। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का वीडियो भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं कल फिर से एक नए वीडियो में। कुछ भी पूछना है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Bye bye everyone and thanks for watching. Bye bye.